हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही गजब के स्वाद वाली restaurant style Punjabi style kadhi pakora की रेसिपी। जब घर पर कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इसे फटाफट से मिनटों में बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले हम पकौड़ा बना करके तैयार करेंगे तो उसके लिए एक बाउल में हम डाल देंगे एक कप मीडियम कटा हुआ प्याज, साथ ही हम दो हरी मिर्च को काट करके डाल देंगे। थोड़ी सी हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही एक चम्मच हम डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सी धनिया की पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे चार बड़े चम्मच बेसन। जितना आपको पकौड़ा बनाना है उस हिसाब से आप यहाँ पे बेसन ले सकते हैं और अगर अदरक लहसुन का पेस्ट आप नहीं डालना चाहते तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे खाने का सोडा डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। बिल्कुल तीन से चार चम्मच हम यहाँ पे पानी डालना है, खूब सारा पानी हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके आपको पानी ऐड करना है। मैंने दो चम्मच पानी पहले ऐड किया था, बाद में मैंने दो चम्मच पानी और ऐड किया है। अच्छे से हम इस पकौड़े के मिक्सचर को अब मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से हमारा ये मिक्सचर होना चाहिए। जब हम पकौड़े बनाएंगे तो हमने सोडा डाला था, उसकी वजह से ये थोड़े थोड़े फूलेंगे। तो मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। अब पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई गर्म कर ली है ऑयल डाल करके। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें पकौड़ा डाल देंगे। जितने साइज़ का आप पकौड़ा बनाना चाहते हैं उतना आप यहाँ पे छोटा या बड़ा कर सकते हैं। पकौड़ा जो है सोडा डालने की वजह से थोड़ा सा फूलेगा, इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा छोटा साइज़ में यहाँ पे बनाया है। पकौड़ों को डालने के बाद तुरंत ही हम इसे नहीं हिलाएंगे। जब इसके बुलबुले थोड़े से कम हो जाएंगे उसके बाद हम इस तरीके से चम्मच से उसको हिलाते जाएंगे और उसे उलट पुलट करके हम हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक के लिए पका लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं पकौड़े हमारे अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए इन सारे पकौड़ों को अब हम निकाल लेते हैं। इस तरीके से पकौड़ों को थोड़ा सा लेके हम साइड में इस तरीके से लगा लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। सारे पकौड़े मैंने निकाल लिए हैं। इसी तरीके से अब बाकी के बचे हुए पकौड़े भी हम बना लेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने सारे पकौड़े बना करके बिल्कुल रेडी कर लिए हैं। ये देखिए इतना पकौड़ा मैंने बना लिया है। अब हम कढ़ी बनाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पे एक बोल में मैंने डाल दिया है आधा कप बेसन, उसमें हम डाल देंगे एक कप दही, आधे कप मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप कढ़ी जो है वो ज़्यादा खट्टी खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पे दो तीन चम्मच एक्स्ट्रा दही ऐड कर सकते हैं। अब इस मिक्सचर को हम अच्छे से इस तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसका एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। दही और बेसन को अच्छे से इस तरीके से फेंट लेने से आपकी जो कढ़ी है वो बहुत ही स्मूथ बन करके तैयार होती है। तो अच्छे से मैंने इसे फेंट लिया है। इसी स्टेज पर हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच हम डाल देंगे धनिया का पाउडर। मिला देंगे इसे अच्छे से। हल्दी पाउडर को दही और पानी के साथ इस तरीके से पहले ही मिक्स कर लेने से आपकी कढ़ी जो है वो बिल्कुल भी फटेगी नहीं, बहुत ही अच्छी से बन करके तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने एकदम स्मूथ पेस्ट इसका बना लिया है। तो चलिए इसे साइड में रखेंगे। उसके बाद एक कढ़ाई में हम डाल देंगे एक चम्मच ऑयल। कढ़ी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे राई और जीरा, थोड़ी सी हम डाल देंगे मेथी दाना।
वन फोर टी स्पून डाल देंगे यहाँ पे हम हींग, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे। दो हरी मिर्च को काट करके डालेंगे और दो तड़के वाली हरी मिर्च को इस तरीके से हम तोड़ करके डाल देंगे। साथ ही यहाँ पे आठ दस लहसुन की कलियों को मैंने छोटा छोटा काट लिया है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इन मसालों को हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे ताकि जो हमारा लहसुन है वो अच्छे से भून जाए। आप देख सकते हैं लहसुन हमारा अच्छे से पक चुका है। तो चलिए इस मसालों को हम एक दो बार इस तरीके से मिला लेते हैं और बहुत ही अच्छी से इसमें लहसुन की और जो हमने डाला था मेथी दाना उसकी बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लग जाती है। तो इसी स्टेज पर अब हम यहाँ पे डाल देंगे हमने जो बेसन और दही का पेस्ट बना करके रखा था वो सारा पेस्ट। आप देख सकते हैं देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। मिला देंगे इसे अच्छे से और एक दो बार बस इस तरीके से मिक्स करते ही हम तुरंत इसमें पानी डाल देंगे, नहीं तो जो हमने पेस्ट बनाया था वो गाढ़ा था तो वो तुरंत ही चिपकने लगता है। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। आपको कढ़ी जितना पतला या फिर गाढ़ा खाना है उस हिसाब से आप यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो बाद में कढ़ी के पकने के थोड़ी देर के बाद भी पानी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे और कढ़ी में एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं इस कढ़ी का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आया है। जब इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो इसका कलर और भी ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा। ये देखिए हम देख सकते हैं कढ़ी में उबाल आते ही हल्दी की वजह से इसका कलर जो है वो और भी ज़्यादा इन्हांस हो चुका है। अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। तो एक कटोरी पानी मैंने यहाँ पे और ऐड कर दिया है, क्योंकि जब हम इसमें पकौड़े डालेंगे और कढ़ी जब हमारी ठंडी हो जाएगी तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। तो इस कढ़ी को हम पाँच से छः मिनट के लिए और इस तरीके से चलाते जाएंगे और अच्छे से पकने देंगे। इससे हमारा बेसन जो है बहुत ही अच्छी तरीके से पकेगा और कढ़ी हमारी बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। कुछ देर के बाद आप देख सकते हैं कढ़ी में एक अच्छा सा उबाल फिर से आने लगा है। और आपने एक चीज़ नोटिस की कि ये कढ़ी जो है वो बिल्कुल भी फटी नहीं है कहीं से भी, नहीं तो दही की वजह से कई कई बार आपकी जो कढ़ी है वो फट जाती है, हल्दी पाउडर की वजह से फट जाती है। लेकिन आप इस कढ़ी को देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ही स्मूथ है और कढ़ी बिल्कुल भी फटी नहीं है। तो इस स्टेज पर फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है थोड़ा सा कसूरी मेथी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर दिया है कटी हुई धनिया की पत्ती। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है कसूरी मेथी और धनिया की पत्ती की वजह से। मेरे पास दोनों थी इसलिए मैंने दोनों डाल दिए हैं। अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप धनिया पत्ती भी डाल करके काम चला सकते हैं। बहुत ही अच्छे से हमारी कढ़ी जो है वो पक करके रेडी हो चुकी है। तो लास्ट में हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट करके डालिएगा, क्योंकि हमने पकौड़े में भी नमक डाला हुआ है और कढ़ी में भी हमने नमक डाला है। अगर आपको लगता है कि बाद में नमक कम है तो आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, पर स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा कम ही डालिएगा। कढ़ी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो इसी स्टेज पर हम यहाँ पे पकौड़े डाल देंगे। और पकौड़ों में मैंने प्याज डाल के बनाया था, आप चाहें तो बिना प्याज के भी इस पकौड़ों को बना सकते हैं। अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे।
और पकौड़े डालने के बाद कढ़ी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे ताकि जो पकौड़े हैं वो कढ़ी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं, पकौड़े अच्छे से कढ़ी को सोख लें। इससे हमारी जो कढ़ी है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी और थोड़ी सी गाढ़ी भी हो जाएगी। तो चलिए इसे अच्छे से मिला लेते हैं एक बार। और थोड़ी देर हो चुके हैं इसे पकते हुए, तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं कढ़ी जो है हल्की सी वो अभी पतली लग रही होगी, लेकिन जैसे थोड़ी सी ये ठंडी होगी ये हल्की सी गाढ़ी भी हो जाएगी। तो चलिए इसे हम साइड में रखेंगे और इसके लिए अब हम तड़का बनाएंगे। अब तड़के पैन में हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल, आप चाहें तो घी से भी तड़का लगा सकते हैं। दो लाल मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा हम डाल देंगे जीरा, अच्छे से इसे हम भून लेंगे। उसके बाद फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ी सी धनिया की पत्ती। अच्छे से इसे भून लेंगे जब तक हमारी लाल मिर्च जो है वो हल्की सी भून न जाए। लाल मिर्च के थोड़ा सा भूनने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। मिला देंगे इसे अच्छे से और बिल्कुल लाल मिर्च का पाउडर डालते ही गैस को हमें बंद कर देना है और तुरंत ही हम इसे कढ़ी में डाल देंगे, नहीं तो आपकी जो कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है वो लाल की जगह जल करके काला हो जाएगा। तो ऊपर से हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती, अच्छे से हम इसे मिला देंगे। आप देख सकते हैं कढ़ी देखने में ही बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत अच्छा इसका स्मूथ टेक्सचर आया है, बिल्कुल भी कढ़ी फटी नहीं है। आप चाहें तो इस कढ़ी को ऐसे भी बिना तड़के के खा सकते हैं, पर इसे रेस्टोरेंट वाला लुक देने के लिए, पंजाबी स्टाइल का बनाने के लिए इस तरीके से अगर आप तड़का लगा देंगे तो इसका कढ़ी का जो टेस्ट है वो एकदम गजब का हो जाएगा, इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। आप देख सकते हैं कढ़ी जो है हल्की से ठंडे होने के बाद थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। तो आप जितना गाढ़ा या पतला खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पे पानी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। अब कढ़ी को हम सर्व करने के लिए एक बोल में निकाल देंगे। ऊपर से बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डालकर हम इसे गार्निश कर देंगे। लाजवाब और स्वादिष्ट कढ़ी पकौड़ा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। आप भी इसे बनाइए, खाइए और कैसी बनी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।